तो हेलो बेक टो माई यूटीव चैनल मैं आपका दोस्का और अगर आज हम लोग बात करेंगे कि या की जो सेलिटॉस है उसकी बिल्ट क्वालिटी की बारे में क्योंकि अभी-अभी हाली में एक एकसिजेंट होगी है यहाँ पे रुद्रप्रेग और श्री नगर के बीच में काईका एकसिजेंट आई है तो यार इसमें आप देख सकते हैं कि असलिटॉस की हालत जाए वो कैसी हो रही है तो मैं आप लोगों को बता दू है एकसिजेंट कैसे हुआ है तो यार सुनने में आ रहा है कि गाड़ी जो थी वह साट या सतर की स्पीड में थी और एक ट्रक से ओवर्टेक कर रही थी तो सामने से भी एक गाड़ी आगी तो कार ने अचानक से एक कट ले लिया जिससे गा प्रेज रेटिंग है और चाइल्ड ओक्यूपेंट्स के लिए टू आउट आफ वाइफ स्टार रेटिंग लाई थी जो की बेकार रेटिंग है त्यारा हम लोग हर को ही चाहिएगा कि आप लोग अगर 11 लाग से लेकर 20 लाग तक की गाड़ी में कुछ पैसा खर्च कर रहे चलता रेटिंग्स के सेफटी 챙 तो आप लोग को इसमें सबसे जयादा सेफटी फैचर जो है वह एक स्टेंडर्ड सेफटी में नहीं मिलेंगे जो कि पेस या फिर बीच के वेरियंट में आपको आता है ये टॉप एंड वेरियंट में ही आपको इसमें मिलेगा तो यार मेरे हिसाब से जितने भी सल्टॉस होना रहे हैं या फिर जितना उने भी सल्टॉस ली है या फिर जो भी सल्टॉस लेनी का सोच रहे हैं इससे कंसे कम इसPOचे तो उम्हीद है कि ये गाड़ी cat4 star out of 5 star rating लाके दे 11,000,000 से लेकर 20,000.000 पे की गाड़ी में हर कोई यहीं उम्हीद करेगा ति इसकी गाड़ी में कमसे कम पीज साथ सेफटी रे इटिंग्स हो तो कि 20 लाक रुपे कम नहीं है एक इंडियन कार्ज के हिसाब से इतने में आपको काफी सारी अच्छी गाड़िया मार्केट में मिलती है त्यारे की काफी सिंपल सी बात है आपको इसमें काफी सारे देखने को बिल जाएंगे पर एक जो एक में चीज़ है काफी जरुद की चीज़ है सेफटी उसमें गाड़ी को थोड़ा सा और अच्छा परफॉर्म करना चाहिए और मैं उम्मीद करता हूँ कि इसमें आएको काफी सेफटी अप्डेट आएंगे आप लोग देख सकते हैं गाड़ी का हाल यह मेरे सामने की वीडियो है मैं खुद देख के बता रहा हूँ कि गाड़ी की कंडिशन कैसी होगे आप देख सकते हैं बाड़ी रोल हो गई है